Hello friends, welcome to our YouTube channel Teaching Exam Overload. दोस्तों, आज के सेशन के अंतर्गत आपकी जो Ctet december 2023 की क्लासें चल रही हैं, उसमें आज आपकी SST की नेक्स्ट क्लास है, जिसमें आज हम क्लास 7 के चैप्टर नंबर 4 को पढ़ेंगे, जो कि है वायु। तो आज का हमारा टॉपिक क्या है? वायु, जो कि ज्योग्राफी क्लास 7 का चैप्टर नंबर 4 है। चलिए फिर सेशन को शुरू करने से पहले हमारी एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए फिर बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। इसमें प्रथम बिंदु बनता है कि वायुमंडल का संगठन। जिस वायु का हम उपयोग सांस के लिए करते हैं, वास्तव में वह अनेक गैसों का मिश्रण है। तो जो वायु हम सांस लेने के लिए यूज करते हैं वह कई गैसों का मिश्रण है, जैसे कि नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड आदि। नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन ऐसी दो गैसें हैं जिनमें वायुमंडल का बड़ा भाग है। तो नाइट्रोजन तथा ऑक्सीजन ऐसी दो गैसों हैं जो वायुमंडल का सबसे बड़ा भाग है। नाइट्रोजन का प्रतिशत है 78% तथा ऑक्सीजन का प्रतिशत है 21%। Carbon dioxide, helium, ozone, argon एवं हाइड्रोजन कम मात्रा में पाई जाती हैं। तो carbon dioxide, helium, ozone, argon एवं हाइड्रोजन वायुमंडल में कम मात्रा में पाई जाती हैं। साथ ही गैस के अलावा धूल के छोटे कण भी हवा में मौजूद होते हैं। तो गैसों के अलावा धूल के छोटे कण भी हवा में मौजूद होते हैं। नाइट्रोजन वायु में सर्वाधिक पाई जाने वाली गैस है। तो वायुमंडल में सर्वाधिक पाई वाली जाने गैस कौन है? तो वह है नाइट्रोजन। जब हम सांस लेते हैं तब फेफड़ों में कुछ नाइट्रोजन भी ले लेते हैं। तो जब हम सांस लेते हैं तो फेफड़े में कुछ नाइट्रोजन भी ले लेते हैं और उसे बाहर निकाल देते हैं। परंतु पौधों को भी अपने जीवन में नाइट्रोजन की बहुत आवश्यकता होती है और वो सीधे वायु से नाइट्रोजन नहीं ले पाते हैं, तो इस कारणवश वह नाइट्रोजन जड़ों के रूप में लेते हैं, जड़ों से। ऑक्सीजन वायु में प्रचुरता से मिलने वाली दूसरी गैस है। तो वायुमंडल में प्रचुरता से मिलने वाली सेकंड नंबर की गैस है ऑक्सीजन, जिसका प्रतिशत है 21%। मनुष्य तथा पशु सांस लेने के लिए वायु में ऑक्सीजन प्राप्त करते हैं। तो मनुष्य तथा पशु और सांस लेने के लिए वायु में ऑक्सीजन प्राप्त करते हैं। हरे पादप प्रकाश संश्लेषण द्वारा ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं। पेड़ पौधे प्रकाश संश्लेषण द्वारा ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं। इस प्रकार वायु में ऑक्सीजन की मात्रा समान बनी रहती है। यदि हम वृक्ष काटते हैं तो यह संतुलन बिगड़ जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड अन्य महत्वपूर्ण गैस है। हरे पादप अपने भोजन के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं। तो हरे पादप अपने भोजन के लिए कौन सी गैस का उपयोग करते हैं? वह है CO2 अर्थात कार्बन डाइऑक्साइड, और ऑक्सीजन वापस देते हैं। मनुष्य और पशु कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं। मनुष्य तथा पशुओं द्वारा बाहर छोड़ी जाने वाली कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा पादपों द्वारा प्रयोग की जाने वाली गैसों के बराबर होती है, जिससे यह संतुलन बना रहता है। परंतु यह संतुलन कोयला तथा खनिज तेल आदि ईंधनों के जलाने से गड़बड़ा जाता है। वे वायुमंडल प्रतिवर्ष करोड़ों टन डाइऑक्साइड की बढ़ोतरी करते हैं। परिणाम स्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड का बढ़ा हुआ आयतन पृथ्वी पर मौसम तथा जलवायु को प्रभावित करता है। आइए देखते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड कैसे जलवायु को प्रभावित करता है। कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में फैलकर पृथ्वी से विकिरित ऊष्मा को पृथ्वी पर रोककर ग्रीन हाउस प्रभाव पैदा करता है, जिसे ग्रीन हाउस गैस, इसलिए इसे ग्रीन हाउस गैस भी कहते हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में फैलकर पृथ्वी से विकिरित ऊष्मा, जो सूर्य से ऊष्मा आती है, वह उसे जाने नहीं देता है तथा रोक लेता है, जिससे ग्रीन हाउस प्रभाव पैदा होता है, इसलिए इसे ग्रीन हाउस गैस कहते हैं। और इसके अभाव में अगर CO2 ना होता वायुमंडल में तो धरती इतनी ठंडी हो जाती कि इस पर रहना असंभव हो जाता। किंतु जब कारखानों एवं कार के धुएं से वायुमंडल में इसका स्तर बढ़ता है, परंतु जब CO2 का स्तर वायुमंडल बढ़ता है तब यह ऊष्मा को ज़्यादा अधिक रूप से रोकता है, जिसे भूमंडलीय तापन या ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं।
जितना इसका स्तर बढ़ेगा वह उस उष्मा को उतना ज़्यादा ताकत से रोकेगा, इसलिए यह उष्मा और बढ़ेगी तथा भूमंडलीय तापन या ग्लोबल वार्मिंग होगा। तापमान में इस वृद्धि के कारण पृथ्वी के सबसे ठंडे प्रदेश में भी बर्फ पिघलने लगती है, जिसके परिणाम स्वरूप समुद्र के जल स्तर में वृद्धि होती है तथा तटीय क्षेत्रों में बाढ़ आने का संभावना होता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि सी ओ टू कैसे हमारे जलवायु को प्रभावित करती है। इसमें अगला बिंदु है, जब वायु गर्म होती है तो वह फैलती है और हल्की होकर ऊपर उठती है। ठंडी वायु सघन और भारी होती है। तो जब वायु गर्म होती है तो वह ऊपर उठती है तथा ठंडी होकर सघन और भारी हो जाती है, इसलिए इसमें नीचे रहने की प्रवृत्ति होती है। इसलिए वायु में नीचे रहने की प्रवृत्ति होती है। गर्म वायु के ऊपर उठने पर आसपास के क्षेत्रों से ठंडी वायु रिक्त स्थान को भरने के लिए वहाँ आ जाती है। इस प्रकार वायु चक्र चलता है। अगला बिंदु है वायुमंडल, वायुमंडल की संरचना। हमारा वायुमंडल पांच परतों में विभाजित है जो पृथ्वी की सतह से आरंभ होती हैं। ये हैं क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, बाह्य मंडल तथा बहिर्मंडल। तो यह प्रश्न बन सकता है कि हमारा वायुमंडल किन पांच परतों में विभाजित है। वे हैं क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, बाह्य मंडल तथा बहिर्मंडल। नंबर एक, क्षोभ मंडल। यह परत वायुमंडल में सबसे महत्वपूर्ण परत है। क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई तेरह किलोमीटर होती है। तो क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई कितनी होती है? तेरह किलोमीटर। हम इसी मंडल में मौजूद वायु में सांस लेते हैं। मौसम की लगभग सभी घटनाएं जैसे वर्षा, कोहरा एवं ओला वर्षण इसी परत के अंदर होता है। यह प्रश्न पेपर में आ चुका है कि मौसम की घटनाएं किस मंडल में होती हैं, तो वह क्षोभ मंडल में होती हैं। अगला मंडल है समताप मंडल। क्षोभ मंडल के ऊपर का भाग समताप मंडल कहते हैं। यह लगभग पचास किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला होता है। यह परत बादलों एवं मौसम संबंधी घटनाओं से लगभग मुक्त होती है, इसलिए यहाँ यह हवाई जहाज उड़ाने के लिए पर्या बहुत आदर्श परिस्थितियाँ इसमें होती हैं। समताप मंडल की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह है कि इसमें ओजोन गैस की परत पाई जाती है। यह परत सूर्य से आने वाली हानिकारक गैसों से हमारी रक्षा करती है। तो समताप मंडल में महत्वपूर्ण बातें क्या क्या हैं कि यह लगभग पचास किलोमीटर की ऊंचाई तक होती है। यह जहाज आदि, हवाई जहाज आदि उड़ाने के लिए आदर्श परिस्थितियां उत्पन्न करती हैं, क्योंकि यह मौसम संबंधित घटनाओं से परे होती है तथा इसमें ओजोन गैस भी पाई जाती है। अगला पर मंडल है मध्य मंडल। यह वायुमंडल की तीसरी परत होती है। यह समताप मंडल के ठीक ऊपर होती है। यह लगभग अस्सी किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली होती है। अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाले उल्कापिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं। इसमें महत्वपूर्ण बिंदु क्या है कि अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्कापिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं। अगला मंडल है बाह्य मंडल। बाह्य मंडल में बढ़ती ऊंचाई के साथ तापमान में अधिक अत्यधिक तीव्रता से बढ़ता है। आयन मंडल इस परत का एक भाग है। यह अस्सी से चार सौ किलोमीटर तक फैला है। रेडियो संचार के लिए इस परत का उपयोग होता है। वास्तव में पृथ्वी से प्रसारित रेडियो तरंगें इस परत द्वारा पुनः पृथ्वी पर परावर्तित कर दी जाती हैं। तो इसमें महत्वपूर्ण बिंदु क्या क्या है कि वायुमंडल बाह्य मंडल में ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान बहुत अत्यधिक तीव्र से बढ़ता है तथा रेडियो संचार के लिए इसी परत का उपयोग किया जाता है। अगला मंडल है बहिर्मंडल, जो आखिरी मंडल। वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत को बहिर्मंडल नाम से जाना जाता है। यह वायुमंडल की पतली परत होती है। हल्की गैस जैसे हीलियम एवं हाइड्रोजन यहाँ से अंतरिक्ष में तैरती हैं।
क्या आप जानते हैं कि पृथ्वी सूर्य की ऊर्जा का केवल दो अरबवां भाग ही प्राप्त करती है? तो यह महत्वपूर्ण बिंदु जो पेपर में आ चुका है कि पृथ्वी सूर्य का कितना भाग कितना भाग प्राप्त करती है, तो वह है दो अरबवां भाग। अगला बिंदु है तापमान। आप प्रतिदिन प्रतिदिन जिस तापमान का अनुभव करते हैं वह वायुमंडल का तापमान है। वायु में मौजूद ताप एवं शीतलता के परिणाम को तापमान कहते हैं। तो वायु एवं वायु मौजूद ताप एवं शीतलता के परिणाम को तापमान कहते हैं। आतपन बहुत महत्वपूर्ण बिंदु जो पेपर में आ चुका है कि आतपन क्या है। तो आतपन सूर्य में आने वाली ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोक लेती है उसे ही आतपन कहते हैं। तो आतपन क्या है? सूर्य से आने वाली ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोक लेती है उसे आतपन कहते हैं। अगला बिंदु, तापमान को मापने की इकाई डिग्री सेल्सियस है। तो तापमान की मानक इकाई क्या है? तापमान मापन की वह है डिग्री सेल्सियस। इसका आविष्कार एंडर्स सेल्सियस ने किया था। सेल्सियस पैमाने पर जल जीरो डिग्री सेल्सियस पर जमता है एवं सौ डिग्री सेल्सियस पर उबलता है। तो तापमान मापने की मानक इकाई क्या है? Degree Celsius. इसका आविष्कार एंडर्स सेल्सियस ने किया है तथा जीरो डिग्री सेल्सियस पर पानी जमता है तथा सौ डिग्री सेल्सियस पर उबलता है। अगला बिंदु है, क्या आप जानते हैं कि चांद पर वायु नहीं है, अतएव वहाँ वायुदाब भी नहीं है। अंतरिक्ष यात्री वायु, इसमें एक प्रश्न यह भी बन सकता है तो वायुदाब क्या है? तो वायु वायु द्वारा जो दाब लगाया जाता है उसे वायु दाब कहते हैं। तो चांद पर वायु नहीं है तथा वहाँ वायु दाब भी नहीं, इसलिए यात्री जब चांद पर जाते हैं तो वे विशेष रूप से सुरक्षित हवा से भरी हुई अंतरिक्ष पोशाक पहनते हैं। यदि वे इस अंतरिक्ष पोशाक को न पहने तो अंतरिक्ष यात्रियों के शरीर पर द्वारा विपरीत बल लगने के कारण उनकी रक्त शिराएँ फट सकती हैं। तो अगर ये पोशाक अंतरिक्ष यात्री नहीं पहनेंगे तो उनके शरीर में विपरीत बल लगने के कारण उनकी रक्त शिराएँ फट सकती हैं, जिससे अंतरिक्ष यात्री का रक्त स्रावित हो सकता है। अगला बिंदु, पृथ्वी की सतह पर वायु के भार द्वारा लगाया गया दाब वायु दाब कहलाता है। तो वायु दाब क्या है? पृथ्वी की सतह पर वायु के भार द्वारा लगाया गया दाब। वायुमंडल में ऊपर की ओर जाने पर दाब तेजी से गिरने लगता है। यह बिंदु महत्वपूर्ण है कि वायुमंडल में ऊपर की ओर जाने पर वायु दाब तेजी से घटता है। समुद्र स्तर पर वायु दाब सर्वाधिक होता है। यह भी बिंदु महत्वपूर्ण है कि कहाँ वायु दाब सर्वाधिक होता है, तो वह समुद्र समुद्र पर, और ऊंचाई पर जाने पर यह घटता है। वायु दाब का क्षैतिज वितरण किसी स्थान पर उपस्थित वायु के ताप द्वारा प्रभावित होता है। तो वायु दाब का क्षैतिज वितरण वायु के ताप द्वारा प्रभावित होता है। अधिक तापमान वाले क्षेत्रों में वायु गर्म होकर ऊपर उठती है, यह निम्न दाब क्षेत्र होता है। तो वायु जब गर्म होकर ऊपर उठती है तो नीचे का स्थान खाली हो जाता है, तो नीचे वायु आकर जमा होती है, इसलिए इसे निम्न दाब क्षेत्र कहते हैं। निम्न दाब क्षेत्र में बादल युक्त आकाश एवं नम मौसम नम मौसम के साथ जुड़ा होता है। कम तापमान वाले क्षेत्रों की वायु ठंडी होती है। कम तापमान वाले क्षेत्रों की वायु ठंडी होती है। इसके स्वरूप यह भारी होती है। भारी वायु निमज्जित होकर उच्च दाब क्षेत्र बनाती है। तो भारी वायु उच्च वायु दाब क्षेत्र बनाती है। उच्च दाब के कारण स्पष्ट एवं स्वच्छ आकाश होता है। अगला बिंदु जो बहुत महत्वपूर्ण है कि वायु सदैव उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर गमन करती है। तो वायु उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर गमन करती है। अगला बिंदु है पवन। उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु की गति को पवन कहते हैं। तो पवन किसे कहते हैं? उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु की गति को पवन कहते हैं।
पवनें मुख्यतः तीन प्रकार से विभाजित होती हैं। नंबर एक, अस्थायी पवनें। व्यापारिक पश्चिमी एवं पूर्वी पवनें अस्थायी पवनें होती हैं जो वर्ष भर लगातार निश्चित दिशा में चलती हैं, इसलिए इन्हें स्थायी पवनें कहा जाते हैं। नंबर दो, मौसमी पवनें। ये पवनें विभिन्न ऋतुओं में अपनी दिशा बदलती हैं। उदाहरण के लिए भारत में मानसूनी पवनें, चूँकि ये विभिन्न मौसमों के हिसाब से अपनी दिशाएं बदलती हैं, इसलिए इन्हें मौसमी पवनें कहते हैं। नंबर तीन, स्थानीय पवनें। ये पवनें किसी छोटे क्षेत्र में वर्ष या दिन के किसी विशेष समय में चलती हैं। उदाहरण के लिए स्थल एवं समुद्री समीर। क्या आप जानते हैं भारत में उत्तरी क्षेत्र को गर्म एवं शुष्क स्थानीय पवन, जिसे लू कहते हैं। अगला बिंदु आर्द्रता। जब जल पृथ्वी एवं विभिन्न जलाशय जलाशयों से वाष्पित होता है तो यह जलवाष्प बन जाता है। तो जलवाष्प कैसे बनता है? जब जल पृथ्वी से या से वाष्पित होता है तो वह जलवाष्प बन जाता है। वायु में किसी भी समय जलवाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं। तो आर्द्रता किसे कहते हैं? वायु में किसी भी समय जलवाष्प की मात्रा को आर्द्रता कहते हैं। जब वायु में जलवाष्प की मात्रा अत्यधिक होती है तो हम उसे आर्द्र दिन कहते हैं। तो आर्द्र दिन कौन सा होता है? जब वायु में जलवाष्प की मात्रा सब सर्वाधिक होती है। जैसे जैसे वायु गर्म होती है इसकी जलवाष्प धारण करने की क्षमता और बढ़ती है। क्योंकि वायु गर्म होती है तो वह जल धारण करने की क्षमता और बढ़ जाती है, इस कारणवश यह अधिक आर्द्र हो जाती है। आर्द्र दिन में कपड़े सूखने में काफ़ी समय लगता है एवं हमारे शरीर से पसीना आसानी से नहीं सूखता है और हम असहज महसूस करते हैं। तथा जब जलवाष्प ऊपर उठता है तो यह ठंडा होना शुरू हो जाता है एवं जलवाष्प संघनित होकर ठंडा होकर जल की बूंदें बनाता है। जब वायु ऊपर उठती है तो वह ठंडी हो तथा भारी हो जाती है तथा संघनित होकर जल की बूंदें बनती हैं। बादल इन्हीं जल बूंदों की एक समूह होता है। बादल जो होता है इन्हीं जल बूंदों का एक समूह होता है। जब जल की ये बूंदें इतनी भारी हो जाती हैं कि वायु में तैर ना सकें तो ये वर्षण के रूप में नीचे आती हैं। अब प्रश्न बनता है कि वर्षण क्या है? पृथ्वी पर जल के रूप में गिरने वाला वर्षण वर्षा कहलाता है। क्रियाविधि के आधार पर वर्षा तीन प्रकार की होती है: संवहनी वर्षा, पर्वतीय वर्षा एवं चक्रवाती वर्षा। इसमें प्रथम है चक्रवाती वर्षा। तो जब गर्म हवा ऊपर व ठंडी हवा नीचे आकर चक्रवात बनाती हैं तथा जिस उन, इस चक्रवात से जो वर्षा होती है उसे चक्रवाती वर्षा कहते हैं। अगला है पर्वतीय वर्षा। आर्द्र वायु जब पवन से टकराकर वर्षा करती है तो उसे पर्वतीय वर्षा कहते हैं। तथा तीसरा है संवहनी वर्षा। जब गर्म वायु ऊपर जाती है वह भारी होकर ठंडी होकर वर्षा करती है तो उसे संवहनी वर्षा कहते हैं। चलिए फिर आज के सेशन में इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको यह सेशन पसंद आया होगा। अगर आप इसी तरह के अन्य सेशन भी देखना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही अगर आप इसकी पीडीएफ भी प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप उससे ज्वाइन हो जाइए, आपको सारी पीडीएफ वहीं मिलेंगी। चलिए फिर धन्यवाद।